हम यहां भी इस वक्त अवनी राम लिंगेश्वर मंदिर में हैं माना जाता है कि इस मंदिर का मुख्य हिस्सा 2010 साल पहले बनाया गया था पर मंदिर का बुनियादी हिस्सा जरूर बहुत पुराना होगा क्योंकि ये मंदिर तब बनाया गया था जब श्री राम ने श्री लंका में जाकर रावन का वद किया था और वे सीता को लेकर वापस आये थे वापस आते समय उन्होंने शायद यहीं विश्राम किया था और यहां के लोगों ने ये मंदिर बनाया था और तीनों के लिए यहां एक-एक मंदिर है, एक राम के लिए, एक लक्षमन के लिए, और अब ही जो आप यहां देख रहे हैं, वो लक्षमन लेंगेश्वर मंदिर है, एक सीता के लिए, एक शत्रग्ण के लिए, और उन सभी ने युद्ध से वापस आकर यहीं विश्राम किया होगा और कम से कम यहां के लोगों का ऐसा मानना है कि सीता ने लव और कुश को यहीं जन्दिया था एक अलग स्थान है जिसे वे लव कुश जन्भूमी मानते हैं तो यह कहां जाता है पर यह एक शांदार मंदिर है जिसे एसाई संभालती है यह काफी साफ और अच्छा है पर इसकी जीवनतता उतनी नहीं है जितनी होनी चाहिए हालांकि मुख्य देवता आज भी अद्भूत है पर काफी कुछ करना जरूरी है जैसा कि आप देख सकते हैं मंदिर को बस खड़ा रखना ही जरूरी नहीं होता मंदिर की उर्जा स्पंदित हो यह सबसे महतुपून चीज है मंदिर का पत्थर वाला हिस्सा काफी अच्छी स्थिती में है पर वहां उपर जो कुछ भी इट और चूने से बनाया गया था वो खराब स्थिती में है यह हलांकि यह भारतिय पुरातत्व सर्वेक्षन के हाथों में यह कंट्रोल में है हमें समझना चाहिए कि भारतिय पुरातत्व सर्वेक्षन में इमारतों के जानकार लोग हैं वे इमारतों को संभालना जानते हैं, उन्होंने देश में कई स्तरों पर काफी अच्छा काम किया है परनिश्यत रूप से उन्हें किसी मंदर को जीवंत बनाये रखने की ट्रेनिंग नहीं मिली है